हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक कप आटा और एक आलू से बनाने वाले हैं ये टेस्टी और हेल्दी इवनिंग स्नैक्स रेसिपी। लेकिन अगर आप चाहें तो इसे बच्चों की टिफ़िन और ब्रेकफास्ट में भी शामिल कर सकते हैं। तो ये मज़ेदार स्नैक्स को बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले एक बोल, उसमें हम ऐड करेंगे एक अंडा और उसमें हम पहले स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। फिर ऐड कर देंगे चुटकी भर हल्दी पाउडर। अब इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर कलौंजी और फिर एक स्पून की मदद से या फिर विस्क के मदद से इसे बहुत ही अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। हल्दी मिक्स होने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो इसके लिए थोड़ी देरी से आप मिक्स कर ले, उसके बाद ये फटाफट से बन के रेडी हो जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे बॉयल आलू। तो यहाँ पे दो बॉयल आलू ली हूँ जिसे हम पहले से ही मैश करके रखे थे। अब ये अंडे साथ इस आलू को बहुत ही अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए आलू अंडे साथ बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है मिनटों में। अब हम लेंगे एक कप गेहूं का आटा। आप चाहे तो इस रेसिपी को मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैदा खाना उतना हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे गेहूं का आटे से ही बना रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और साथ में हेल्दी तो है ही। तो चलिए इसे हम स्पून की मदद से मिक्स करने के बाद हाथों के मदद से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे आटे को सानने के टाइम अगर आटा सख्त हो जाए तो आप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से आटा का डो रेडी हो गया है, इसे हम साइड में रख देते हैं। और अब हम बनाएंगे स्टफिंग। स्टफिंग के लिए बहुत ही बारीक से हम प्याज को चॉप्ड कर लिए हैं। इसके अलावा ग्रेटेड खीरा, साथ में चॉप्ड किया हुआ कैप्सिकम, ग्रेटेड गाजर और हरी मिर्च। अब इसे है बनाने की बारी। तो सबसे पहले पैन गरम करके उसमें ऐड कर देंगे दो छोटे चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो जाए तो उसमें हम सबसे पहले प्याज को ऐड करके इसे हम थोड़ा सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज जब हल्का सा कलर चेंज हो जाए तब इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक छोटे चम्मच। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर इसे फ्राई करने के बाद ये जो सारे वेजिटेबल हम चॉप करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। ग्रेटेड गाजर और ग्रेटेड कुकुम्बर हम यहाँ पे लिए हैं। इसे भी आप चाहे तो चॉप्ड करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ग्रेट करके डाली हूँ ताकि ये बहुत ही अच्छी तरह से जल्दी ही नरम हो जाए। थोड़ी देर इसे फ्राई करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे नमक ऐड करने के बाद ही ये जो सब्जी है इसमें से पानी निकल आया है और ये बहुत ही आसानी से जल्दी से बॉयल हो गया है। जब ये बॉयल होना शुरू हो जाए तब इसमें हम दो बड़े चम्मच टमाटो का सॉस ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
थोड़ा सा इसमें मतलब आधा छोटे चम्मच चीनी ऐड कर देंगे, क्योंकि सॉस में खट्टा ही रहता है तो खट्टा को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा हम चीनी ऐड कर रहे हैं। चीनी डालने के बाद इसे हल्का सा मिक्स कर ले और बस इसे हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे आटे का जो डो रेडी करके रखे थे उससे लोइया काट के दो रोटी हमें बेल लेना है। तो बड़ा बड़ा दो रोटी हम बेल लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट ये डो बन के रेडी हुआ है। तो थोड़ा सा आटा लगा के इस रोटी को आप गोल आकार में बेल ले और इस तरह से ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा इसे बेले। बहुत ही अच्छी तरह से जब बड़ा सा ये रोटी जैसा हो जाए तब ये जो स्टफिंग हम लोग रेडी करके रखे थे, स्पून की मदद से दो से तीन चम्मच स्टफिंग को रोटी के चारों तरफ हम रख लेंगे। तो ये देखिए चारों कोना में हमारा स्टफिंग हम भर लिए हैं। अब इसके ऊपर से एक और रोटी हम इसमें रख देंगे और चाकू की मदद से इसे इस तरह से दो साइड से काट लेंगे। तो आप देख सकते हैं ट्रायंगल जैसा शेप हो गया है। अब एक फोक स्पून ले लेंगे और इसके ये साइड को हम प्रेस कर देंगे। इससे डिजाइन भी हो जाएगा और ये जो स्टफिंग हम लोग भर के रखे थे वो भी निकलेगा नहीं फ्राई करते वक्त। तो बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई भी हो जाएगा, देखने में भी सुंदर लग रहा है। तो स्पून की मदद से जब इसे प्रेस करें तो चिपकने का चांस रहता है, तो उसके लिए थोड़ा सा आटा लगा के स्पून में इसे आप प्रेस करें। अब चलिए इसे है फ्राई करने की बारी। तो यहाँ पे फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिए थे। गर्म हो जाए तब इसमें ये जो हम स्नैक्स बना के रखे थे या फिर आप आलू का छोटा-छोटा समोसा भी बोल सकते हैं इसे, तो इसे हम एक-एक करके इसमें तेल में ऐड करके बहुत ही अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते समय गैस का फ्लेम लो में रखें, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगा और नीचे कच्चा ही रह जाएगा। सब्जी तो हमारा फ्राई पहले से ही किया हुआ है, लेकिन ये जो पराठा है इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा फ्राई होने के लिए। तो देखिए आप सबसे बात करते करते एक पराठा हमारा रेडी हो गया है, उसे हम निकाल लिए हैं और ये दूसरा भी बन के रेडी टू सर्व। तो गैस ऑफ करके गर्मा गर्म हेल्दी एंड टेस्टी स्नैक्स बोले या फिर ब्रेकफास्ट, जो भी आपको पसंद है, रेडी टू सर्व। आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। आप लोग भी जरूरी से घर पे एक बार ट्राई करें। Thank you.